Chapter 7 देख रहे हैं, Control and Coordination. इसके जो Board में आए हुए सवाल जवाब देखेंगे। कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन के कुछ Important Questions भी देख रहे हैं हम लोग। क्यों ये एडवाइस किया जाता है कि अपने खाने में आप आयोडाइज्ड सॉल्ट लें? सॉल्ट जो होता है NaCl, वो आयोडाइज्ड हो। आयोडाइ-, आयोडीन का काम मेन ये है कि जो थायराइड ग्लैंड है हमारा, उसको स्टिमुलेट करता है, ताकि thyroxine hormone thyroid gland secrete कर सके। अगर डेफिशिएंसी हो गई इस हार्मोन की, तो इससे क्या होगा, थायराइड ग्लैंड जो है वो बढ़ जाएगा, एनलार्ज हो जाएगा। इसी को हम गोइटर कहते हैं। ये जो डिसीज होती है इसको हम गोइटर कहते हैं। घेंगा, घेंगा भी नाम है इसका। State how concentration of auxin stimulates the cell to grow longer on the side of shoot which is away from light. जो ऑक्सिन का जो, अ, ऑक्सिन एक प्रकार का हार्मोन है प्लांट में, तो कैसे स्टिमुलेट करता है सेल जो, अ, ज्यादा बढ़ते हैं, जो साइड है शूट की, जो लाइट से दूरी पर है, अवे है। तो जैसा ऐसा होता है कि जब लाइट पड़ती है उस साइड पे शूट के, तो ऑक्सिन डिफ्यूज करता है या डिफ्यूज होता है किस पार्ट पे, जो शेडी साइड है शूट का। अब जो कंसंट्रेशन है ऑक्सिन का, ये क्या करेगा, क्योंकि ये हार्मोन है, स्टिमुलेट करता है ताकि सेल जरा बड़ा हो सके, ग्रो कर सके, जो साइड है शूट का, साइड शूट की जगह पे ये बड़ा हो सके जो लाइट से अवे है। तो इससे क्या दिखता है आपको, ऐसा लगता है कि जैसे प्लांट जो है, पौधा, वो लाइट की तरफ झुका हुआ है, झुक रहा है, झुकाव है उसका। What is synapse? Synapse क्या होता है और न्यूरॉन सेल में कैसे इलेक्ट्रिकल पल्स क्रिएट होती है और क्या रोल होता है साइनेप्स का इस कॉन्टेक्स्ट में। तो साइनेप्स, अब ये समझिए आपके दो न्यूरॉन है, मैं एक न्यूरॉन यहां बनाता हूं, एक न्यूरॉन ऐसे बनाता हूं, इनके बीच में कुछ जगह है यहाँ पे। तो साइनेप्स क्या है, ये एक गैप है इन दोनों न्यूरॉन के बीच में। यहां पर क्या होता है, जो एक्सॉन टर्मिनल है एक न्यूरॉन का, वो बहुत करीब है, प्रॉक्सिमिटी में है। जो डेंड्राइट है वो दूसरे सेल का, यानी कि इसका एक्सॉन इसके डेंड्राइट के पास में है। तो जब एक नर्व इंपल्स आएगी नॉब में, जैसे नर्व कहीं एंड हो रही है एक, अ, एक्सॉन में, तो बहुत, अ, छोटा अमाउंट केमिकल सब्सटेंस का रिलीज होता है, अ, साइनेप्स में। अब ये साइनेप्स की बात हो रही है, इस जगह की बात हो रही है। तो ये जो केमिकल सब्सटेंस है इसको हम कहते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। तो यह साइनेप्स पे क्या होता है, जो इलेक्ट्रिक सिग्नल है वो कन्वर्ट होते हैं केमिकल्स में, जो इस गैप को क्रॉस करते हैं और वो दूसरे आपके न्यूरॉन पे जाते हैं, जहां पर वो फिर से इलेक्ट्रिक सिग्नल्स में चेंज होते हैं, और ये प्रक्रिया जो है प्रोपोगेशन की होती रहती है, बढ़ती रहती है।
What is meant by reflex action? Reflex action क्या होता है? कभी आपने जैसे हॉट ऑब्जेक्ट को एकदम टच किया, जैसे टच किया फटाक से आप हाथ हटा देते हैं, या गाड़ी एकदम कोई सामने आ गया तो आप एकदम से ब्रेक मार देते हैं, या सारे रिफ्लेक्स एक्शन है। तो आपको लेबल डायग्राम से बताना है कि सीक्वेंस होते हैं इवेंट के जब आप किसी गर्म चीज को छूते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए क्या क्या हो रहा है। पहले तो आप समझिए कि यहाँ पर आप छू रहे हैं, जैसे छुआ तो छू के ये जाना चाहिए आपके दिमाग में या रिसेप्शन में या फिर आपके और जो सेंसरी सिस्टम है, और वहाँ से रिस्पॉन्स आना चाहिए यहाँ पर ताकि आप हाथ हटा सके। मतलब पहले जो आप गर्म, गर्म लगेगा आपको, जब आप हाथ छुएंगे तो यहाँ से रिसेप्शन जाएगा, फिर वहाँ से एक सिग्नल आएगा जो कहेगा कि देखिए साहब हाथ हटा लीजिए अपना। इसे हम रिफ्लेक्स आर्क भी कहते हैं। तो पहले स्टिमुलस समझते हैं। इस एग्जाम्पल में जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो स्टिमुलस है वो है हॉट, गर्म पॉट कहिए या फिर बर्तन कहिए। अब ये क्या होता है कि ये जो कांटेक्ट अगर होता है, गलती से आपका हाथ लग गया, तो जो नर्व इंपल्स है वो क्रिएट होती है, जो कहाँ जाएगी, स्पाइनल कॉर्ड में आपके सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू। तो सेंसरी न्यूरॉन आ गया यहाँ पे। यहाँ पे सेंसरी न्यूरॉन क्या है, क्या है? ये जो न्यूरॉन है इस नर्व इंपल्स को लेते हैं, स्पाइनल कॉर्ड में ले जाते हैं, और जैसे आपका इंटर न्यूरॉन या मोटर न्यूरॉन है, सेंसरी न्यूरॉन क्या करते हैं, ये जो पल्सेस आ रही है, इनकमिंग पल्सेस हैं, वो डेंड्राइट्स पे देते हैं। मतलब they receive incoming pulses at the dendrite, dendrite से ये इनकमिंग पल्सेस जो भी आ रही है उसको लेते हैं। अब जो इंपल्स आ गई, इंपल्स मतलब ये होता है कि जो, जो सेंसिंग सेंस किया आपने वो समझ लीजिए वो इंफॉर्मेशन, वो इंपल्स हो गई। तो इंपल्स इस सेल बॉडी से थोड़ा दूर की तरफ जाते हैं, एक्सॉन की तरफ, जहाँ साइनेप्टिक टर्मिनल होता है, जहाँ पर जो इंपल्स है वो नेक्स्ट इंटरन्यूरॉन की तरफ जाती है, और यहाँ पर आपका न्यूरोट्रांसमीटर होता है बीच में, जैसी जो होता है एसिटाइल क्लोरीन। तो एसिटाइल कोलिन ये काम कर रहा है। अब जो इंटरन्यूरॉन है बीच में, जो इंटरन्यूरॉन है वो रिले न्यूरॉन है, यानी कि ये जो न्यूरॉन है ये आपके सीएनएस या सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पूरी तरीके से कंटेंड है। और जो इंटरन्यूरॉन है ये एक तरीके से काम करते हैं, एक ब्रिज का काम करते हैं जो सेंसरी न्यूरॉन है और मोटर न्यूरॉन के बीच में। अब साइनेप्स क्या होता है, साइनेप्स एक छोटी सी जगह होती है या बहुत एक कहें, कहेंगे कि एक गैप होता है दो न्यूरॉन्स के बीच में। जब ये इम्पल्स इस न्यूरॉन के एंड में आती है और उसको दूसरे न्यूरॉन में आपको भेजना होता है, तो जो साइनेप्स है वो ब्रिज का तरह, ब्रिज की तरह काम करती है। जैसे ही सिग्नल आपको न्यूरॉन के एक एंड में आएगा जो साइनेप्स के पास में है, एक इलेक्ट्रिक सिग्नल वो क्रॉस करेगी साइनेप्स को, कैसे, केमिकल सिग्नल में, राइट। इसके बीच में ना न्यूरोट्रांसमीटर भी आता है, जिसको हम फिर से बता रहा हूँ, वो एसिटाइल क्लोरीन जो साइनेप्टिक वेसल्स इसको रिलीज करते हैं साइनेप्टिक टर्मिनल पे। तो जो केमिकल सिग्नल आया और कंटिन्यू होता है एक इलेक्ट्रिक सिग्नल की तरह नेक्स्ट न्यूरॉन में, इस तरीके से आपकी चीजें जाती आती है। अगर मैं यहाँ से समझाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर आपका रिसेप्टर्स है जो आपको रिसेप्शन जो स्किन पे होगा, जब हाथ लगाएंगे गर्म गर्म लगेगा। तो जैसे ही यहाँ पर आप इफेक्टर है, यानी कि ये इसको हटाएगा, इफेक्टर को वापस कहाँ से आ रही है, तो जहां से जा रहा है, देखिए सेंसरी न्यूरॉन यहाँ से यूं गया और यहाँ पर मैसेज गया ब्रेन को, और उसके बाद ये रिले न्यूरॉन इसको ले जा रहा है। फिर ये मोटर न्यूरॉन क्या करेगा, ये वापस आके बोलेगा देखिए साहब आपको गर्म लग रहा है, आप जरा हाथ हटा लीजिए। उसके बाद मोटर न्यूरॉन्स की बारी आती है, ये न्यूरॉन्स क्या करेंगे, अब ये मोटर न्यूरॉन की बारी आ गई है, ये क्या करेंगे, जो नर्व इंपल्स है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से लेंगे और साथ में जो इफेक्टर ऑर्गन है, यानी कि जो मसल यहाँ पर दिख रही है, मसल फाइबर आपको यहाँ पर दिख रही है, उसको भेजेंगे। अब जो ये क्या करेगा, जो इंफॉर्मेशन आ गई तो मसल फाइबर क्या करेगा, जो कॉन्टैक्ट में है वो एक, एकदम से आपको एक इंफॉर्मेशन आ गई, मसल क्या करेगी, आपके हाथ को दूर ले जाएगी कि भाई हाथ आप हटा लेंगे वहां से। तो ये रिफ्लेक्स आर्क है पूरा। जो रिस्पॉन्स है, यानी कि कोई भी स्टिमुलस आ जाए, जैसे मैंने कहा कि अगर हाथ कहीं जा लग जाए या आपकी गाड़ी एकदम से सामने आ जाए, जो मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए ताकि आप हाथ जो है बिल्कुल हटा सके उस हॉट पॉट से, पॉट से या बर्तन से। ये होने के लिए जो इंपल्स है वो ट्रैवल करती है साइनेप्टिक टर्मिनल, जो मोटर न्यूरॉन है वहां से। जो साइनेप्टिक वेसिकल, वेसिकल्स है, साइनेप्टिक टर्मिनल, वो फिर से एसिटाइल आपका क्लोरीन रिलीज करता है जो क्रॉस करेगा आपका साइनेप्स, और फिर वो बाइंड करेगा किसके साथ, रिसेप्टर जो आपके हाथ का है, मसल फाइबर, ताकि मसल कॉन्ट्रैक्शन हो सके। इसे ही हम रिस्पॉन्स कहते हैं। आपको एग्जांपल देना है प्लांट हार्मोन का जो ग्रोथ प्रमोट करता है, जो जो ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कहाँ सिंथेसाइज होता है ये। तो प्लांट हार्मोन जो प्रमोट करता है ग्रोथ को, उसको हम ऑक्सिन कहते हैं। और ये जो प्लांट का स्टेम होता है, यानी कि ऊपर के भाग और नीचे के भाग, यानी कि जड़ और उनके बीच में जो तना कहेंगे ना, पतला सा जो तना होता है, उसको हम स्टेम कहते हैं। यहाँ पर सिंथेसाइज होता है इसके टिप पे। Name the hormone that are released in human males and females when they reach puberty. जब हम बड़े होते हैं, यानी तेरह चौदह पंद्रह साल के होते हैं, आदमी औरत, लड़के लड़कियां, तो कौन से हार्मोन रिलीज होते हैं? तो टेस्टिस जो होती है हमारी, जो मर्दों में होती है, बॉल्स होती हैं आपकी, वो बॉल्स जो होती है उनको टेस्टिस कहते हैं, दो बॉल्स होती है। अब जो ये मेल्स हैं वो टेस्टिस में, मेल्स में क्रिएट होता है, टेस्टिस क्रिएट करता है टेस्टोस्टेरोन। इसी तरीके से फीमेल्स में जो उनका जेनाइटल्स है वहां पर ओवरीज होती है, वो जो ओवरीज होती है वो एस्ट्रोजन को रिलीज करती है। आपको बता है, बताना है ऐसा ग्लैंड जो ब्रेन के साथ एसोसिएटेड हो। कौन सी प्रॉब्लम आ जाती है अगर इस मतलब डिफिशियंसी हो जाए इस हार्मोन की, या ये ये जो ग्लैंड रिस्पॉन्सिबल है इसको सिक्रीट करने के लिए, रिलीज करने के लिए, वो रिलीज ना करे। तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो हमारे दिमाग में, ब्रेन में होता है, वो आपके बॉडी ग्रोथ, आपके बोन और मसल के डेवलपमेंट के लिए काम आता है। अगर बहुत ज्यादा हो गया तो बहुत जाइगेंटिज्म हो जाता है, अगर बहुत जाइगेंटिज्म मतलब बहुत बड़ा हो जाता है आदमी, और लेस होता है तो आदमी छोटा रह जाता है, ड्वार्फिज्म कहते हैं जिसको।
आपको नीट डायग्राम बनाना है ह्यूमन ब्रेन का और उसके ये पार्ट बताने हैं, मिड ब्रेन और पिट्यूटरी ग्लैंड। तो ये दिमाग है इस तरीके से, ये आपका आउटर कवरिंग है, यहाँ पर आपके जो और जो पार्ट है बॉडी के, मतलब सर के, इसमें ये जो पार्ट है ना इसको हम मिड ब्रेन कहते हैं, और ये आपका जो ग्लैंड, ये जो ग्लैंड है इसे पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं। आपको एग्जाम्पल बताना है ट्रॉपिक मूवमेंट का, जैसे पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म, यानी कि जैसी सनलाइट आएगी तो पौधा किस तरफ जाएगा, या जमीन की तरफ जाएगा या जमीन से ऊपर जाएगा या फिर पानी की तरफ जाएगा या कैसे, ये सब चीजें बतानी है। तो पॉजिटिव, पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म, इसका मतलब जो शूट होती है, जो तना पतला तना होता है पौधे का, वो शूट्स जो लाइट की तरफ ग्रो कर रहा है, लाइट जहां से आ रही है उस तरफ ग्रो कर रहे हैं। नेगेटिव का मतलब ये है कि जो रूट्स हैं, जो आपकी जड़ें हैं, वो लाइट से दूर की तरफ जा रही है, लाइट से दूरी बना रही है या उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा, जा रही है ग्राउंड में। पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म की बात करें तो क्योंकि अर्थ है, ग्रेविटी है, तो अगर रूट की ग्रोथ हो रही है अर्थ की तरफ, अर्थ के पुल के कारण, तो उसे पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म कहते हैं। अगर शूट जो है, यानी कि जो, जो तना है, पतला सा जो तना की बात करते हैं पेड़ों में, पौधों में, अगर वो अर्थ से ऊपर की तरफ जा रही है, क्योंकि अब ऊपर की तरफ बढ़ेगा ना पेड़, तो वो उसे नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म कहते हैं। हाइड्रोट्रॉपिज्म की बात करें तो कहीं पानी का सोर्स है, उसकी तरफ अगर जो रूट्स है, जो जड़ें हैं, वो उसकी तरफ बेंड हो रही है, जा रही है, तो उसे हाइड्रोट्रॉपिज्म कहते हैं। और कीमोट्रॉपिज्म का मतलब ये है कि जो पॉलन ट्यूब्स होती हैं, जहां से पॉलन ग्रेन्स वगैरह निकलते हैं, उसकी ग्रोथ हो रही है ओव्यूल्स की तरफ, जो ओवरी वाला पार्ट है। आपको हार्मोन बताना है जो रिलीज होगा ब्लड में जब शुगर लेवल बढ़ जाता है बॉडी में। आपको बताना है कि क्या केमिकल कम्युनिकेशन होगा, मल्टी जरूरत क्या है इसकी, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गन ऑर्गेनिजम्स होते हैं और जो हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं और जो ब्लड शुगर लेवल का क्या इफेक्ट हो सकता है। आपको डाइजेस्टिव सिस्टम का भी बताना है कि जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स सिक्रेट होते हैं इस ऑर्गन के द्वारा, और एक फंक्शन भी बताना है। जो ग्लूकोज है वो बहुत ज़रूरी है, एनर्जी, बेसिकली एनर्जी जो हमें मिलती है ग्लूकोज से मिलती है। तो ये रिस्पायरेशन में बहुत ज़रूरी होता है, खासतौर पे सेल, सेल जब सांस लेता है, सेल भी सांस लेते हैं। अब ये ज़रूरी है कि जो ग्लूकोज या शुगर आप जिसको एक बहुत नॉर्मल भाषा में कहते हैं, इसका, इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है ब्लड में वो कांस्टेंट लेवल पे होना चाहिए।
तो इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो प्रोड्यूस होता है ताकि ये जो सेल्स हैं उसमें ग्लूकोज लेवल या शुगर का लेवल मेंटेन रह सके, ज्यादा ना हो कम ना हो। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे हम लोग हो गए, अगर हम हमारे ऑर्गेनिज्म हमको प्रॉपरली फंक्शन करना है तो सेल्स आपस में आप एक दूसरे से बात करना चाहिए। जैसे आपका मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए जब आपकी ब्रेन से कोई मैसेज आए। तो पेनक्रियाज जो है हमारे पेट में एक साइड में होते हैं, पेट के मतलब इंटेस्टाइन के, छोटे इंटेस्टाइन के ऊपर होते हैं राइट हैंड की तरफ। तो पेनक्रियाज जो है वो इंसुलिन और पी सेल जो ग्लूकोज को बढ़ाते हैं, इसके अलावा ये डाइजेस्टिव एंजाइम भी देते हैं जिसको हम पैनक्रियाटिक एमिलेज कहते हैं। अगला सवाल है, आपको एक्सप्लेन करना है जो नीड है केमिकल कम्युनिकेशन की मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। तो जो सेल से सेल की बातचीत है, सिग्नलिंग है, बहुत क्रिटिकल कंपोनेंट है अगर कोऑर्डिनेट करना है सेलुलर एक्टिविटी। इसके लिए जो कम्युनिकेशन है यानी कि बातचीत है, मैसेज को कैरी किया जाना चाहिए। जो सिग्नलिंग सेल है जिस जिस तरफ जाना है रिसीविंग सेल तक, जिसको हम टारगेट सेल भी कहते हैं। तो ये सिग्नलिंग होती कैसे कैसे है? प्रोटीन और, और, और आपके सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स है। और भी क्या चीज हो सकती है हमारी बॉडी में सेल, क्योंकि कम्युनिकेशन हमारा होना चाहिए। तो जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है, सेलुलर रिप्रोडक्शन है, टिश्यू के रिपेयर है, और जो पेन हम सेंस करते हैं, ये सारी चीज इसमें आपकी आएगी, राइट। आपको स्ट्रक्चर बताना है, स्ट्रक्चरल या फंक्शनल यूनिट इस नर्वस सिस्टम का, और इसका बहुत क्लीन लेबल डायग्राम भी बताना है और इसके दो फंक्शन भी आपको लिखने हैं। तो ये आपका स्ट्रक्चर या फंक्शन यूनिट कह लीजिए नर्वस सिस्टम का न्यूरॉन है, उसका डायग्राम है। अब देखिए ये जो ऐसे निकले हुए हैं इनको हम डेंड्राइट कहते हैं, कांटे की तरह, और ये बीच में न्यूक्लियस है, ये इस सेल की बॉडी है। यहाँ हम इसको एक्सॉन हिलॉक कहते हैं। ये आपका इसको माइलिन शीथ है, ये एक श्वान सेल है, ये नोड है आपका रैनवियर का, और ये आपका एक्सॉन का टर्मिनल है। जो काम है, फंक्शन है आपके न्यूरॉन के, वो पहली चीज तो आप समझिए कि इंफॉर्मेशन को पास करना है वो कैसे होता है। एक तो इलेक्ट्रिक पल्स से होता है न्यूरॉन के अंदर, और केमिकल के थ्रू, कहाँ, साइनेप्स में। फिर उसके बाद जो रिफ्लेक्स एक्शन है वो कौन से एक्शन होते हैं, जैसे कोई चीज हो रही है, जैसे आप चल रहे हैं, है ना, चल रहे हैं तो बस चल रहे हैं, आप, आप कभी दिमाग में सोचते हैं कि मैं चल रहा हूँ, आप बस चलते हैं। सांस आप लेते हैं, आप कभी सोचते हैं कि नहीं नहीं आज मैं सांस ले रहा हूँ, वो तो इनवॉलेंट्री एक्शन है। तो कोई स्पॉन्टेनियस इनवॉलेंट्री ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स हो, जैसे मान लीजिए कोई ऐसी चीज आ गई, कोई हार्मफुल सिचुएशन आ गई, वहां पर आपको रिएक्ट करना है तब ताकि आप अपने को बचा सके। तो स्पॉन्टेनियस या इनवॉलेंट्री जो, जो आप वॉलंटरीली नहीं कर रहे हैं, खुद नहीं कर रहे हैं, और जो ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स है, अगर आपके सामने कोई ऐसी सिचुएशन आ गई और आप सोचने लगे तब तक तो नुकसान हो जाएगा, तो इसे रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं।
जैसे आपने हॉट ऑब्जेक्ट को टच किया तो फटाफट हाथ हाथ हटाना होता है। तो ये बड़ा स्पॉन्टेनियस भी होता है, बहुत तेज होता है, मतलब इनवॉलेंट्री होता है, यानी कि आपको इसे सोचना नहीं पड़ता और बड़ा ऑटोमेटिक होता है, आपका हाथ अपने आप दूर हो जाएगा। आपको फंक्शन बताने हैं गस्टेटरी रिसेप्टर्स और ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर के। तो गल्स, गल, गस्टेटरी रिसेप्टर ये सेंसिटिव होते हैं टेस्ट, जब आप जबान में लगाएंगे उसे टेस्ट कहते हैं। तो गस्टेटरी ये सेंसिटिव होते हैं टेस्ट से, और ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर जो होते हैं सेंसिटिव होते हैं स्मेल से, जो महक आती है, खुशबू या बदबू का है। कोई तीन डायरेक्शनल मूवमेंट बताने हैं प्लांट्स में। तो जो स्टिमुलाई है जो रिस्पॉन्सिबल है ताकि मूवमेंट हो सके प्लांट का, किसी के किसी के तरफ जाए या किसी से दूर जाए, इसी मूवमेंट को हम ट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। जैसे आपका फोटोट्रॉपिज्म है, अब ऐसे जैसे ये पौधा है, अब इस पे लाइट पड़ रही है तो ये इसकी तरफ झुक रहा है या इससे दूर जा रहा है, तो मूवमेंट इस प्लांट का लाइट के पास या लाइट से अवे, ये फोटोट्रॉपिज्म है। जियोट्रॉपिज्म का मतलब ये होता है कि मान लीजिए धरती है, धरती के अंदर पेड़ जा रहा है या उसके ऊपर जा रहा है, इसको मतलब कहते हैं कि मूवमेंट कहाँ हो रहा है, पेड़ जो प्लांट के पार्ट है ऊपर की तरफ जा रहा है नीचे की तरफ जा रहा है। हाइड्रोट्रॉपिज्म का मतलब ये है कि यहाँ पर प्लांट है, यहाँ पानी पानी है, तो इसके रूट जो इसकी तरफ जा रहे हैं या फिर इससे दूर जा रहे हैं, अवे जा रहे हैं या सोर्स, सोर्स जो पानी का सोर्स है उससे दूर जा रहे हैं, पास में जा रहे हैं, उसे हाइड्रोट्रॉपिज्म कहते हैं। कैसे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड प्रोटेक्ट होते हैं ह्यूमन में? दिमाग हमारा कैसा, जैसे कहते हैं ना, दिमाग सबसे जिसे कहें ऐसा पार्ट होता है जिसको जिसकी बनावट इस तरीके से की गई है कि उसके ऊपर बड़ा भारी या एक स्कल लगाया गया है, तो आप जैसे कोई सर पे लग गया या आपने हाथ लगाया तो उस नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि वो ब्रेन मेन मेन चीज होती है, हर चीज दिमाग से चल रही है, बाकी तो ऑर्गन्स है जिसको रेगुलेट हमारा दिमाग करता है। तो जो ब्रेन है और स्पाइनल कॉर्ड है, ये दोनों दोनों के दोनों बोन से कवर्ड होते हैं। जैसे अगर हम अपने फेफड़ों की बात करें, एसोफेगस की बात करें, उसके ऊपर एक रिब केज रिब केज होती है। तो ऐसे यहाँ पर ये बोन्स होती है, जो बोन जिसे हम स्कल कहते हैं, दिमाग जो है वो स्कल, दिमाग हमारे जो सर पे जो हड्डी नुमा वो है उसे स्कल कहते हैं। और जो स्पाइनल कॉर्ड है उसमें रिंग शेप है, इस तरीके से वर्टी वर्टिब्रे कहते हैं उसको। ये स्पाइनल कॉर्ड इसके अंदर है और ये आपके वर्टिब्रे। और ये दोनों क्वेश्चन होते हैं, इनके लेयर्स होती है मेम्ब्रेन की, जिसको हम मेनिंजेस कहते हैं। साथ में कुछ स्पेशल फ्लूइड्स भी होते हैं, लिक्विड भी होते हैं, जिनको हम सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। ये जो फ्लूइड्स हैं, ये जो लिक्विड्स हैं, ये मदद करते हैं ताकि नर्व टिश्यू को प्रोटेक्ट किया जा सके, उसको हेल्दी रखा जा सके और वेस्ट प्रोडक्ट को हटाया जा सके। पिट्यूटरी ग्लैंड, ये इसका जवाब दे रहा हूं मैं आपको, मास्टर ग्लैंड बताना है जो दिमाग में, ब्रेन में होता है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड है जो आपके दिमाग में होता है, इसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं।
टेबुलर फॉर्म में आपको तीन डिफरेंसेस बताने हैं, नर्वस कंट्रोल और केमिकल कंट्रोल में। तो नर्वस कंट्रोल में न्यूरॉन सेल्स का कलेक्शन मान लीजिए इस तरीके से। एंडोक्राइन सिस्टम यानी कि केमिकल कंट्रोल की बात हो रही है, ये ग्लैंड्स का फॉर्मेशन है, ग्लैंड्स मिलके काम करते हैं। नर्वस सिस्टम में जो इलेक्ट्रोकेमिकल पल्सेस हैं ये सिग्नल को इधर से उधर ले जाती है, जबकि जो सिग्नल ट्रांसमिशन का तरीका एंडोक्राइन सिस्टम में वो हार्मोन के थ्रू, केमिकल जो होते हैं जिसको हम केमिकल्स को हार्मोन कह रहे हैं, ये है आपके सिग्नल ट्रांसमिशन का तरीका। नर्वस सिस्टम में जो सिग्नल ट्रांसमिशन है वो बड़ा तेज होता है, लेकिन जो काम है वो बहुत देर तक नहीं रहता, प्रोलॉन्ग नहीं है। लेकिन एंडोक्राइन में सिग्नल ट्रांसमिशन जो हो रहा है, जो इधर से उधर जो जानकारी जा रही है वो स्लो है, स्लो स्लो है, लेकिन बड़ी देर तक रहती है। जो नर्वस सिस्टम है, सेल्स आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं और सारा सिस्टम कंटिन्यूअस है, जबकि एंडोक्राइन सिस्टम में जो ऑर्गन्स हैं पूरे सिस्टम के वो आपस में फिजिकली कनेक्टेड नहीं रहते, अलग अलग ही रहते हैं। नर्वस सिस्टम में ये न्यूरॉन्स यूज करते हैं ताकि न्यूरॉन का मेन काम है ट्रांसमिट करना सिग्नल को। एंडोक्राइन सिस्टम में ये सर्कुलेटरी सिस्टम है, जैसे हमारा हमारे यहाँ धमनियां हैं, आर्टरी है, वेन्स है, ये सब जो नसें हैं उसको आप कह सकते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम है, ट्रांसमिट करना सिग्नल को। आपको पार्ट बताना है ब्रेन का जो पॉस्चर, मतलब आप खड़े हैं और बैलेंस में खड़े हुए हैं, ऐसा भी तो हो सकता है आप गिर जाएं। आपने देखा होगा कई बार जो लोग नशा करते हैं वो ठीक से खड़े नहीं हो पाते। तो कौन सा पार्ट है ब्रेन का जो कंट्रोल करता है पॉस्चर और बैलेंस? तो सेरेबेलम आपका हिंड ब्रेन में, हिंड ब्रेन एक स्पेशल नाम दिया गया है, उसमें सेरेबेलम होता है, वो आपका पॉस्चर और बैलेंस को, आपकी पॉस्चर बैलेंस को मेंटेन करता है, मैनेज करता है। आपको पार्ट बताना है बॉडी का जहां पर गस्टेटरी या ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स होते हैं। तो गस्टेटरी आपका रिसेप्टर जो होते हैं वो आपके फोर ब्रेन, मतलब आगे का जो ब्रेन है उसमें सेरेब्रम होता है, सेरेब्रम में होते हैं। जबकि ऑल्फैक्टरी जैसे एक आपका टेस्ट के लिए है, एक स्मेल के लिए, जो ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स हैं वो आपके जो ऑल्फैक्टरी लोब है एक जगह फोर ब्रेन में, वहां रहते हैं। अस्मिता फादर को डॉक्टर ने एडवाइस किया कि देखिए शुगर जरा कम खाइए। आपको बताना है कौन सी डिसीज हो सकती है इनको, और आपको बताना है किस हार्मोन की डेफिशिएंसी से हो रहा है। तो पहली चीज तो ये है कि स्मिता के फादर फादर को डायबिटीज है, मधुमेह कहते हैं इसको, और इंसुलिन की कमी से ये डायबिटीज होती है। फिर है identify the gland that secrete it and mention the function of this hormone. कौन सा ग्लैंड इसे सिक्रीट करता है और आपको फंक्शन बताना है इस हार्मोन का। तो पैनक्रियास सिक्रीट करता है, मतलब ये लिबरेट करता है, रिलीज करता है इंसुलिन को। इंसुलिन इंसुलिन का मेन काम ये है कि आपका जो ब्लड शुगर लेवल है उसको ये रेगुलेट करे, ज्यादा भी नहीं होने देगा, कम भी नहीं होने देगा। एक्सप्लेन करना है जो टाइम और अमाउंट कितना सिक्रीट होता है इस हार्मोन का अपने रेगुलेशन के लिए ह्यूमन सिस्टम के लिए।
तो ध्यान रखिएगा, जब शुगर लेवल बढ़ रहा है तो ये डिटेक्ट होता है सेल्स द्वारा, पेनक्रियास द्वारा। वो क्या करेगा, वो और इंसुलिन प्रोड्यूस करेगा और ज्यादा इंसुलिन प्रोड्यूस होगा। लेकिन जैसे ही आपका ब्लड लेवल डिक्रीज होता है तो इंसुलिन का सिक्रीशन भी कम हो जाता है पेनक्रियास द्वारा। ऐसे रिस्पॉन्ड करता है बॉडी को। आपको फंक्शन बताने हैं प्लांट हार्मोन के, आपको चार अलग अलग टाइप के प्लांट हार्मोन्स बताने हैं। तो प्लांट हार्मोन ये मदद करते हैं ताकि कोऑर्डिनेशन और कंट्रोल हो सके किसमें, प्लांट में, ताकि प्लांट बढ़ सके, ग्रोथ हो सके, उनका डेवलपमेंट हो सके, अलग अलग एनवायरनमेंट कंडीशन में वो रिएक्ट कर सके। तो चार डिफरेंट टाइप के प्लांट हार्मोन होते हैं, ऑक्सिन, जिबरलिन्स, साइटोकिनिन्स, इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड। तो ऑक्सिन का काम ये है कि बेसिकली ये ग्रोथ से रिलेटेड होता है, जो और जो ट्रॉपिक मूवमेंट है, यानी कि लाइट आ रही है तो उसकी तरफ जाएगा, ग्रेविटी आएगी नीचे की तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा, टच में वो उसको क्या करना है, साइज को, साइज ऑफ साइज सेल को बढ़ाना है, कम करना है। तो ऑक्सीजन के इन्फ्लुएंस में, ऑक्सीजन के कारण जो प्लांट का स्टेम है यानी तना है वो, या फिर स्टेम की पूरी बॉडी समझ लीजिए, वो लाइट की तरफ जाती है या लाइट के से दूर जाती है। जो मान लीजिए प्लांट का स्टेम है वो यूनिडायरेक्शन लाइट की तरफ जाएगी और जो रूट्स होंगी वो उसके उससे दूर जाएंगी। जिबरलिन्स क्या करता है, जो स्टेम, स्टेम की बात चल रही है, उसको बढ़ाना और जो पत्तियां हैं उसका बढ़ना जिबरलिन्स का काम होता है। इसका एप्लीकेशन, एक तो स्टेम का एलोंगेशन मैंने बताया आपको, जैसे अगर आप देखिए कैबेज, कैबेज होता है, अब कैबेज में तो कुछ नहीं होता है, वो कैबेज कैबेज दिखेगा आपको, लेकिन उसके वो कैसे बन जाता है, जिबरलिन्स के कारण बनता है। अगर आप जिबरलिन्स शुगर केन पे स्प्रे करेंगे तो इसका जो तना है, क्योंकि जब आप शुगर केन की बात करते हैं, गन्ने की बात करते हैं, तो मेन तो उसका तना है, उसी से सब कुछ आता है, तो वो साइज बढ़ा देता है, इससे क्रॉप भी बढ़ जाती है, क्रॉप का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। साइटोकिनिन की बात करें तो ये किस रीजन में प्रोड्यूस होता है, प्लांट के बॉडी में, जहां पर बहुत तेज सेल का डिवीजन होता है, जैसे रूट, रूट्स की टिप हो या शूट बडिंग हो या जो आपके फ्रूट है यानी कि सीड्स, फ्रूट, फल और जो बीज है। साइटोकिनिन्स प्रमोट करते हैं ग्रोथ को, कैसे करते हैं, सेल डिवीजन करते हैं। इसी तरीके से नई लीव्स बनती हैं और क्लोरोप्लास्ट बनता है लीव्स में। इथाइलिन की बात करें तो जो आपके फल पकते हैं वो इथाइलिन के कारण होते हैं। एब्सिसिक एसिड ये रो, रोकता है, ये इसका काम है रोकना, स्लो डाउन करता है ग्रोथ को, जो अलग अलग पार्ट है प्लांट बॉडी के। इसी तरीके से जो सीड्स बन रहे हैं उनका जर्मिनेशन रोकता है ये। इसी तरीके से बहुत सारे जो स्ट्रेस आते हैं, प्लांट्स को भी स्ट्रेस स्ट्रेस आते हैं क्योंकि टेम्परेचर चेंज हो रहा होता है, कभी एकदम गर्म हो जाएगा, कभी एकदम ठंडा हो जाएगा, तो उसकी टॉलरेंस को भी ये एब्सिसिक एसिड कंट्रोल करता है। इसके अलावा इसीलिए इसको ना स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है। इसी तरीके से जो पत्ते हैं पुराने हो गए, उनको कौन, वो कैसे गिरेंगे, और फ्लावर और फ्रूट्स जो है वो भी गिरने हैं, फल पक्के गिर जाते हैं, ये एब्सिसिक एसिड का काम होता है।
कैसे ब्रेन प्रोटेक्ट होता है इंजरी और शॉक से? ब्रेन जो है तीन लेयर मेम्ब्रेन होती है ब्रेन के ऊपर, जिसको हम मेनिंजेस कहते हैं। इन मेनिंजेस के बीच में जो ब्रेन के हैं, यहाँ पर सीएसएफ होता है, यानी कि कैविटी फ्लूइड होता है, जिसको हम सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं, वो र-, वो भरा होता है। जो हार्ड स्कल होती है सबसे ऊपर, वो कवर करती है इन मेनिंजेस को। तो यानी कि जो मेनिंजेस है आपका सीएसएफ यानी कि सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड, और जो स्कल है जो सबसे ऊपर की हड्डी है, वो आपके ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है बाकी चीजें, क्योंकि ये बहुत, बहुत ही, जिसे कहते हैं नाजुक पार्ट होता है। दो मेन पार्ट होते हैं आपके, ये आपको ये बताना है, सवाल ये है, दो मेन पार्ट बताने हैं हिंड ब्रेन के और उनके फंक्शन भी बताने हैं। तो दो मेन पार्ट है हिंड ब्रेन के, एक तो मेड्यूला है, एक सेरेब्रम है। तो उनके काम क्या है, मेडुला का काम क्या है, जो ब्लड प्रेशर हो रहा है, सलाइवेशन, थूक निकल रहा है, वॉमिट हो रही है, ये सारे इनवॉलेंट्री एक्शन है, इसके लिए हम कुछ करते नहीं है, बस ये होते रहते हैं, हो जाते हैं। तो इस, ये जो इनवॉलेंट्री एक्शन है ये मेडुला का काम है। ऐसे सेरेब्रम जो भी वॉलेंट्री एक्शंस हो रहे हैं, यानी कि हम कुछ काम कर रहे हैं, पोस्चर है, बैलेंस है, खड़े हैं, तो जो हमारे खुद के एक्शंस होते हैं उनकी प्रिसीशन, यानी कि हम मान लीजिए तीरंदाजी कर रहे हैं, तो हमारा सेरेब्रम काम करेगा इस समय। आपको स्ट्रक्चर बताना है न्यूरॉन का और लेबल करना है सेल बॉडी, सेल की बॉडी और एक्सॉन को। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये जो पार्ट्स हैं। आपको बताना है पार्ट न्यूरॉन का जहां पर इंफॉर्मेशन को एक्वायर किया जाता है, तो न्यूरॉन नर्व सेल न्यूरॉन में एक्वायर जहां किया जाता है उसको हम कहते हैं डेंड्राइट। और जहां से इंफॉर्मेशन ट्रैवल करती है as a electric impulse, electric signal की तरह जाती है, उसे हम एक्सॉन कहते हैं। कौन सा प्लांट हार्मोन ये प्रेजेंट होता है ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन में जहां पर बहुत ज्यादा सेल डिवीजन हो रहा है, तो साइटोकिनिन ये प्रेजेंट होता है बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन में जहां जिस एरियाज में रैपिड बहुत तेजी से सेल डिवाइड हो रहा हो। आपको एक एग्जाम्पल बताना है जहां प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, एग्जाम्पल बताना है जो प्लांट, प्लांट के ग्रोथ प्रमोटर हो और प्लांट, प्लांट के ग्रोथ इनहिबिटर हो, यानी कि प्लांट को बढ़ाने में काम आते हैं और प्लांट को की ग्रोथ को कम करने में आत, कम आते हैं। तो जो एग्जाम्पल है प्लांट ग्रोथ प्रमोटर का वो है जिब्रेलिन्स, और जो इनहिबिटर है वो है एब्सिसिक एसिड। कौन सा ऑर्गन सिक्रीट करता है हार्मोन जिससे ब्लड शुगर जब, जब बढ़ता है तो कौन सा ऑर्गन सिक्रीट करता है हार्मोन, बताता हूं कौन सा है ये। और आपको हार्मोन बताना है, नाम भी इसका बताना है जो ये ऑर्गन रिलीज करता है। तो मेन ऑर्गन है आपका पैनक्रियाज। ये हार्मोन सिक्रीट करता है जब ब्लड शुगर बढ़ जाता है अपनी बॉडी में। इंसुलिन वो हार्मोन है जो रिलीज होता है इस ऑर्गन से, और जो एंजाइम रिलीज होते हैं उनका नाम है पैनक्रियाटिक जूस। आपको एक्सप्लेन करना है किस तरीके से ऑक्सिन मदद करता है प्लांट को बेंड होने में, मुड़ने में, झुकने में, या प्लांट के स्टेम को झुकने में लाइट की तरफ। तो जो प्लांट शूट है, यानी कि जो उसके जिस पे प्लांट खड़ा है, जो ऑक्सिन का रोल है ये एक पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म पैदा करता है, यानी कि प्लांट को लाइट की तरफ बढ़ना है, झुकना है। तो लाइट जब इंसिडेंट होती है इस प्लांट पे एक डायरेक्शन में, तो वो क्या करता है, ये ऑक्सीजन जो है वो रिडिस्ट्रीब्यूट हो जाता है उस जगह पे जहां पर शेडेड पोर्शन है, शेडेड साइड है आपका प्लांट का। एक जगह लाइट आएगी, दूसरी जगह शेडेड होगा। अब जो फंक्शन है ऑक्सीजन का, वो सेल को एलोंगेट करता है, बड़ा करता है। तो जो रीडिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, यही जो सेल्स है शेडेड रीजन में वो एलोंगेट होते हैं ज्यादा, उससे ज्यादा कि जो शाइनिंग एरिया में हो रहे हैं। तो इस कारण से क्या होता है कि आपको ऐसा लगता है कि जैसे शूट या फिर जो स्टेम है वो बेंड हो रही है, झुक रही है लाइट की तरफ। आपको जो ऑब्जेक्टिव है इस एक्सपेरिमेंट का, एक एक्सपेरिमेंट है कि मान लीजिए यहाँ पर आपकी इस तरीके से एक पौधा दिया हुआ है और लाइट इस पर पड़ी तो ये इस तरीके से झुकेगा, इस तरीके से एक फिगर दिया हुआ है। तो उस फिगर में आपको बताना है कि क्या है ऑब्जेक्टिव इसका। तो इसका ऑब्जेक्टिव यही है, इसका उत्तर यही सवाल का जवाब है पहले वाला, कि जो ऑब्जेक्टिव है इस एक्सपेरिमेंट का, ताकि हम दिखा सके कि फोटोट्रॉपिक मूवमेंट कैसा हो रहा है प्लांट का, कैसे वो झुक रहा है लाइट की तरफ। क्या क्या कॉज करता है टेंड्रिल जो होता है वो एनसर्कल करता है, कॉइल करता है ऑब्जेक्ट के अराउंड, यानी कि जो जो लताएं होती है, लताएं होती है, यानी कि ऐसे पौधे जिनमें लताएं होती है, वो पेड़ की तरह नहीं होता है, वो बस किसी जगह, किसी भी आप जगह उसको लगा दें तो वो वो जो भी ऑब्जेक्ट उसको मिलेगा, डंडा मिलेगा, उस पर घूम घूम के आगे बढ़ जाएगा। आपको प्रोसेस भी बताना है। तो जो ये टेंड्रिल है, जो लताएं हैं, वो जब कांटेक्ट में आती है किसी भी सपोर्ट के, तो जो पार्ट है टेंड्रिल का जो कांटेक्ट में है उस ऑब्जेक्ट से, वो बहुत जल्दी नहीं बढ़ता, right, does not grow as rapidly as the part away from the tendril, यानी कि वो जो उससे लगा हुआ है वो पार्ट जल्दी ग्रो नहीं करता, बल्कि जो उसके अलावा है वो जल्दी बढ़ता है। तो इसके कारण क्या होता है कि ये जो टेंड्रिल है या फिर लताएं हैं वो सर्कल कर जाती हैं किसी भी ऑब्जेक्ट या लकड़ी या डंडे पे है, तो उससे वो चिपक के गोल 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 घूम के आगे बढ़ती हैं। आपको तीन एंडोक्राइन ग्लैंड बताने हैं ह्यूमन बॉडी में, ब्रीफली बताना है और उनके फंक्शन भी बताने हैं। तो थायराइड ग्लैंड है, ये हार्मोन थायरोक्साइन थायरोक्सिन सिक्रीट करता है, जो आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म, किसका मेटाबॉलिज्म हो रहा है, कार्बोहाइड्रेट का, फैट का, प्रोटीन का, तो इनका रेगुलेशन कौन कर रहा है, थायराइड ग्लैंड से निकला हुआ है थायरोक्सिन। और साथ में जो न्यूट्रिएंट्स और जो मेंटल एबिलिटी है उसका जो बैलेंस है वो भी थायराइड ग्लैंड या थायरोक्सिन के जिम्मे है। एड्रेनल ग्लैंड की बात करें तो ये दो हार्मोन सिक्रीट करता है, एक एड्रेनलिन और कॉर्टिकॉइड। तो ये जो करते क्या है, ये ये रेगुलेट करते हैं आपके ब्लड प्रेशर को, आपकी हार्ट बीट को, जो सांस लेने की जो रेट है, और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को।
पैनक्रियाज जो है ये दो हार्मोन सिक्रीट करता है, एक इंसुलिन और एक ग्लूकागोन। जो इंसुलिन है वो क्या करता है, वो ग्लूकोज लेवल को रेगुलेट करता है बॉडी में, या एक कहें तो कि कम करता है। और ग्लूकागोन क्या करता है, ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है। कौन सा पार्ट का पार्ट है ब्रेन का जो कंट्रोल करता है इनवॉलेंट्री एक्शन, वो एक्शन जिसके लिए हमें सोचना नहीं पड़ता, वो चीज बस बॉडी करती रहती है। आपको फंक्शन भी बताने हैं of any two regions of it, दो रीजन के फंक्शन बताने हैं। तो हिंड ब्रेन जो है वो कंट्रोल करता है आपके जितने भी इनवॉलेंट्री एक्शन होते हैं। जो सेरेबेलम है वो कंट्रोल करता है जो बॉडी का कोऑर्डिनेशन है, किस तरीके से आप खड़े हैं, पोस्चर कैसा है, ये चीज। जो मेडुला ओब्लोंगाटा है वो क्या रेगुलेट करता है, वो जैसे आप चीजें निगल रहे होते हैं, कफ कर रहे होते हैं, खांस रहे होते हैं, छींक रहे होते हैं, वोमिट कर रहे होते हैं, मेडुला ओब्लोंगाटा करता है। कीमोट्रोपिज्म क्या होता है, आपको इसका एग्जाम्पल देना है और दो प्लांट हार्मोन बताने हैं और उनके फंक्शन भी बताने हैं। तो कीमोट्रोपिज्म का मतलब है ऐसा मूवमेंट, एलिमेंट के, ये प्लांट, प्लांट के उस पार्ट का मूवमेंट जब कोई केमिकल स्टिमुलस आता है, कोई केमिकल चीज होती है तो वो उसका मूवमेंट। तो पॉजिटिव कीमोट्रोपिज्म हो सकता है और नेगेटिव कीमोट्रोपिज्म होता है। जैसे जो पोलन ट्यूब का बढ़ना है, ग्रोथ है, केमिकल है, जब, जब वो प्रोड्यूस होता है एक ओव्यूल द्वारा, तो जब आप देखिए जब पोलन को क्या करना है, अगर सेल्फ फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो पोलन को ओवरी ओव्यूल के पास आना है फर्टिलाइजेशन के लिए, तो ये आपका कीमोट्रोपिज्म है। दो प्लांट हार्मोन, उनके फंक्शन हम देख रहे हैं, एक तो ऑक्सिन्स है और जिब्रेलिन्स है। ऑक्सिन का काम यह है कि एक तो सेल, सेल को बढ़ाता है, रूट के फॉर्मेशन में उसका रोल है, सेल डिवीजन, सेल का पार्ट करना, रिस्पायरेशन, बहुत सारे आपके फिजियोलॉजिकल प्रोसेसेस है जैसे प्रोटीन की सिंथेसिस, सिंथेसिस करना, ये ऑक्सिन का काम है। जिब्रेलिन्स की बात करें तो ये जो तना है, स्टेम है, या फिर जो शाखाएं निकलती है उनका एलोंगेशन करना जिब्रेलिन का काम है। जो सीड है, बीज या फिर फ्लावर है, फ्रूट है, इसमें भी जिब्रेलिन्स का रो-, रोल है, इनकी जर्मिनेशन और फ्लावरिंग और उनके पक-, आगे बढ़ाने में। आपको फंक्शन बताने हैं कोई तीन स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट जो है नर्वस सिस्टम की। तो जो स्ट्रक्चरल या फंक्शनल यूनिट है नर्वस सिस्टम, इसमें न्यूरॉन है और उनके फंक्शन क्या है। न्यूरॉन का सेल बॉडी, ये क्या होता है कि डेंड्राइट रिसीव करता है, कोई भी स्टिमुलस आता है उसको ये इंपल्स में चेंज करता है साइटॉन में। डेंड्राइट जो होते हैं ये सेंसेशन या स्टिमुलस लेते हैं जो फिजिकल या केमिकल हो सकता है। एक्सॉन का काम, काम ये है कि वो इस इंपल्स को लेता है, कंडक्ट करता है सेल से दूर, away from the cell body. Hydrotropism क्या है, इसका एग्जांपल भी देना है आपको ताकि हाइड्रोट्रोपिज्म दिखा सके। तो इसमें क्या है, हाइड्रोट्रोपिज्म का मतलब ये होता है, पहले मैं आपको इसको समझा दूं फिर आप हाइड्रोट्रोपिज्म बताता हूं। यहां पर हमने क्या किया, एक पोरस, एक ये वाला छोटा वाला पोरस पॉट लिया। पोरस मतलब इससे पानी बाहर की तरफ जा सकता है बहुत कम मात्रा में।
इसको एक हमने यहाँ पर एक टब लिया, ये टब है, इस टब के अंदर इसको रख दिया और इस यहाँ पर ये सैंड भरी है, यानी कि रेत भरी है। हमने क्या किया, एक बहुत फ्रेश जर्मिनेटेड एक पी सीड, पी यानी मटर, इसकी सीडलिंग यहाँ पर लगा दी। अब पानी तो इसके पास अवेलेबल नहीं है, तो रूट क्या करेगी, वो रूट उस तरफ आगे बढ़ेगी जहाँ पर इसको पानी की संभावना मिल रही है, क्योंकि ये पोरस है, पानी यहाँ दिखेगा, इसको मिलेगा। तो ये जो हाइड्रोफोबिक कर्वेचर है इस रूट का, वो यहाँ आपको दिखाई देगा। तो ये जो बेंडिंग है रूट की इस पानी की तरफ, ये आपको दिखा रहा है कि किस तरीके से प्लांट में हाइड्रोट्रोपिज्म होता है, रूट जो है वो पानी की तरफ बढ़ रही है। अब आते हैं हाइड्रोट्रोपिज्म पे। हाइड्रोट्रोपिज्म एक डायरेक्शनल, एक एक पर्टिकुलर एंगल पे डायरेक्शन में प्लांट का ग्रोथ है जब उसको पानी की संभावना दिखती है, रिस्पॉन्स टू वाटर। जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये हाइड्रोट्रोपिज्म, इसमें जो आपकी पेड़ पौधे लगे हैं वो उस तरफ जाते हैं जहां उसको पानी मिलने की संभावना या पानी मिल, मिल, मिल सकता है। ये एक्सपेरिमेंट है इसका। हार्मोन्स क्या होते हैं, दो आपको फंक्शन बताने हैं इन दोनों के, थायरोक्सिन और इंसुलिन। पहले हार्मोन समझिए, हार्मोन केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो बॉडी जो कंट्रोल करते हैं या कोऑर्डिनेट करते हैं जो ऑर्गेनिजम्स बढ़ रहे हैं, यानी कि उनकी उनकी जी, जीवन और उनकी ग्रोथ दोनों के लिए हार्मोन्स की आवश्यकता है। तो जो टर्म हार्मोन आता है वो इंट्रोड्यूस किया था बेलिस और स्टार्लिंग साहब ने। तो फंक्शन क्या है थायरोक्सिन का, इसका मेन काम है कि जो कार्बोहाइड्रेट और फैट्स है उनका मेटाबॉलिज्म, यानी कि उनका, देखिए खाना हम खाते हैं, खाने को जज्ब करना डाइजेशन होता है, डाइजेशन के बाद कार्बोहाइड्रेट फैट जो बनते हैं उनको बॉडी के अलग अलग सेल्स में पार्ट में ले जाना और उसका उसका यूज करना, इसे मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो जो हार्मोन रेगुलेट करता है मेटाबॉलिज्म कार्बोहाइड्रेट और फैट को, उसको हम थायरोक्सिन कहते हैं। इंसुलिन का सीधा रिलेशन है शुगर लेवल से, तो रेगुलेशन इंसुलिन रेगुलेट करता है जो हार्मोन है शुगर लेवल ब्लड में। क्या फंक्शन है रिसेप्टर्स का अपने बॉडी में, आपको सिचुएशन बतानी है जहां पर रिसेप्टर ठीक से काम नहीं कर रहा तब क्या दिक्कतें हो जाएंगी। तो रिसेप्टर का मतलब ये होता है कि हमारी पूरी बॉडी, जैसे स्किन है, पूरी पूरा स्किन और आपकी आंखें, आपका नाक, नाक, आपका टंग, जो भी सेंसरी ऑर्गन है वो सारे रिसेप्टर्स। ये क्या करते हैं, सिग्नल डिटेक्ट करते हैं और इसको ब्रेन में भेजते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल के थ्रू। यदि ये रिसेप्टर्स डैमेज हैं तो फिर ये हो नहीं पाएगा, मतलब इलेक्ट्रिक सिग्नल जा नहीं पाएंगे, और जब दिमाग में नहीं पहुंचेगा तो हो सकता है कि कोई डेंजरस सिचुएशन आपके साथ में आ जाए और रिस्पॉन्ड नहीं हो पा रहा है तो नुकसान पहुंच सकता है। How is spinal cord protected in our in the human body? Spinal cord कैसे प्रोटेक्ट होती है? स्पाइनल कॉर्ड में, में एक एक ऐसे तरीके से बोन केज होता है जिसको हम वर्टिब्रल कॉलम बोल, बोलते हैं या वर्टिब्रे वर्टिब्रे बोलते हैं। ये जो वर्टिब्रल कॉलम है यही एक बोनी केज है जिसके अंदर आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है। एक पॉटेड प्लांट है, इसको आपने जमीन पे हॉरिजॉन्टली रखा, कौन सा पार्ट जो है वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म दिखाएगा, कौन सा नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म दिखाएगा। अब आपने कहा कि ये हॉरिजॉन्टली हमने इसको पौधे को इस तरीके से रख दिया, तो क्या होगा, ये ऊपर की तरफ जाएगा, इसके जो रूट है वो नीचे की तरफ जाएंगे। तो जो रूट है वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म शो करेंगे और शूट जो है वो नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म शो करेंगे। जियोट्रॉपिज्म का मतलब होता है जमीन की तरफ जाना, जमीन की तरफ बढ़ना। जियो, जियो मतलब जमीन, जमीन से प्यार या उसकी तरफ, उसके तरफ एक्शन करना जियोट्रॉपिज्म होता है। आपको हिंड ब्रेन के फंक्शन बताने हैं। तो हिंड ब्रेन ये आपका सांस लेना, रिस्पिरेशन, आपकी कार्डियोवास्कुलर मतलब दिल, दिल धमनियों का जो रिफ्लेक्स है, और जो आपके गैस्ट्रिक सिक्रीशन है, जो आपके पेट में सिक्रीशन हो रहे हैं, उनको ये कंट्रोल करता है। इसके अलावा ये जो कमांड्स हैं जो सेरेब्रम से आते हैं, इसको भी मॉड्यूलेट करता है। Mention the function of adrenaline hormone. Adrenaline का क्या मतलब है? आपने सुना होगा एड्रेनलिन रश, जब खेल कूद हो रहा होता है और दो पार्टी भिड़ रही होती है तो बोलते हैं कि एड्रेनलिन रश होता है, उसमें आप बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देते हैं। तो एड्रेनलिन हार्मोन जो है वो वो रिलीज होता है आपके खून में, ब्लड में। आपका एड्रेनल ग्लैंड होता है। जब आपका जो सिमुलेशन नर्वस सिस्टम है या कोई फाइट हो रही हो, फ्राइट हो रही है, डर हो रहा है या कोई एक्साइटमेंट का केस है, वहां पर आपके ये हार्मोन सिक्रीट होते हैं। तो ये ब्लड प्रेशर इंक्रीज का होता है, इससे आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, ब्रीदिंग, सांस की रेट बढ़ जाती है। अब क्या है कि ये ब्लड को डाइवर्ट करता है उस एसेंशियल ऑर्गन में जहां जैसे हार्ट हो गया, ब्रेन हो गया या स्केलेटल मसल हो गया। अब होता यह है कि ये उस जगह पहुंचाता है, बाकी जो ब्लड वेसल्स कैसे करता है, क्योंकि डायलेट कर देता है ब्लड वेसल्स को, और जो कम एसेंशियल ऑर्गन है जिस, जैसे स्किन है या डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसको उसकी जरूरत नहीं है अभी। जैसे आप खेल कूद रहे हो या आप कोई ऐसी सिचुएशन में फंस गए तो फिर आपको उन इन ऑर्गन्स की अभी जरूरत नहीं है, तो वहां से छोड़ के ये मेन जगह जो है हार्ट, ब्रेन और स्केलेटल मसल में आपके जो ब्लड को वहां डाइवर्ट करता है। आपको दो मेन ऑर्गन बताने हैं आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के, कौन सा इसमें बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मेजर रोल प्ले करता है, जो कमांड सेंड करता है मसल को, ताकि जिसमें एक थिंकिंग प्रोसेस इन्वॉल्व हो। फिनोमेना भी बताना है आपको। तो दो मेन ऑर्गन है सीएनएस के, वो एक ब्रेन और एक है स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड एक बड़ा मेजर रोल प्ले करता है क्योंकि यहीं से आपके कमांड जाते हैं मसल्स के, मसल्स को, ताकि जिसमें थिंकिंग प्रोसेस ना हो। और थिंकिंग प्रोसेस ना हो इसका मतलब जैसे आप किसी जगह हाथ रखे और आपको लगा हाथ दब रहा है, आप फटाफट हटा लेंगे, या आपके सामने कोई ऐसी सिचुएशन आ गई या आपके शरीर में कुछ ऐसी चीज आई और आपको लगा कि नहीं मुझे बचना चाहिए, तो इसे हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं।
आपको हार्मोन बताना है जो सिक्रीट होता है ह्यूमन टेस्टिस, मतलब जो मेन के जेनाइटल्स होते हैं जिसमें एक पेनिस होता है, तो उस टेस्टिस होते हैं उसके नीचे, उसका फंक्शन भी बताना है आपको। तो जो टेस्टिस है वो मेल सेक्स हार्मोन जिसे हम टेस्टोस्टेरोन कहते हैं वो सिक्रीट करता है। इस टेस्टोस्टेरोन का फंक्शन क्या है? एक तो जो सेक्स ऑर्गन है जिससे रिप्रोडक्शन होगा, मेल के सेक्स ऑर्गन को रेगुलेट करना है। साथ में क्योंकि आदमी कैसे दिखता है औरत से अलग, उसकी आदमी की दाढ़ी होती है, उसके बियर्ड होते हैं, छाती में बाल होते हैं, उसकी आवाज मोटी होती है, ये सारा काम कौन करता है? ये टेस्टोस्टेरोन करता है। आपको नाम दे बताना है और एक्सप्लेन करना है फंक्शन हार्मोन का जो पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीट होता है ह्यूमन बीइंग में। तो देखिए जो हार्मोन सिक्रीट होता है पिट्यूटरी ग्लैंड में, उसका फंक्शन क्या क्या है अब उसको समझिए। तो पहला तो है ग्रोथ हार्मोन, यानी कि ये रेगुलेट करता है जो ग्रोथ है डेवलपमेंट है आपके हड्डियों का और आपके मसल का। इसी तरीके से ट्रॉपिक हार्मोन है, ये रेगुलेट करता है जो सिक्रीशन हार्मोन का बा, बाकी जितने एंडोक्राइन ग्लैंड्स है वहां से। प्रोलैक्टिन हार्मोन ये रेगुलेट करता है फंक्शन जो मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं फीमेल्स में। वेसोप्रेसिन हार्मोन ये रेगुलेट करता है पानी और जो इलेक्ट्रोलाइट है यानी और फ्लूइड है उनका बैलेंस बॉडी में। ऑक्सीटोसिन हार्मोन ये आपका जब बच्चा होता है तो माँ का दूध आता है, तो इसका इसका प्रॉपर इजेक्शन इस मिल्क का लैक्टेशन के समय में वो ऑक्सीटोसिन करता है। आपको रिफ्लेक्स एक्शन बताने हैं, ये स्टेप्स भी जो है इस रिफ्लेक्स एक्शन में ये बताने हैं कौन कौन से इन्वॉल्व होते हैं। तो रिफ्लेक्स रिफ्लेक्स मतलब ये है कि अगर आप अनकॉन्शियसली है, अनकॉन्शियस मतलब आप आप कॉन्शियस में नहीं है, यानी कि आप कुछ और काम कर रहे हैं और एकदम ऑटोमेटिक, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली होगा, बॉडी खुद करेगी। और इनवॉलेंट्री यानी कि इसमें कोई आपकी सोच नहीं है, वॉलंटरीनेस नहीं है कि नहीं नहीं मुझे तो अब ये करना है, नहीं नहीं, तो वो कोई भी ऐसा कोई चीज हुई और आपकी बॉडी ने अनकॉन्शियसली ऑटोमेटिकली और इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स दिया, यानी कि जो मसल और ग्लैंड्स हैं किसी भी एक बाहरी आपके बॉडी में जो भी चेंज हो रहे हैं या कोई ऐसी चीज हुई या आपको रिस्पॉन्ड करना है तो ये मॉनिटर करता है स्पाइनल कॉर्ड, राइट। तो रिफ्लेक्स एक्शन मतलब ये है कोई भी ऐसी चीज हुई आपकी बॉडी जब अपने आप रिएक्ट करती है बगैर आपको सोचना नहीं पड़ता क्योंकि बॉडी खुद रिएक्ट कर रही है, इसे हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। तो इस रिफ्लेक्स एक्शन का मैकेनिज्म क्या होता है? पहले तो क्या होता है, रिसेप्टर ऑर्गन जैसे स्किन, शरीर में स्किन जो है वो एक स्टिमुलस, जैसे आप किसी ने चूंटी काट दिया आपको तो एक स्टिमुलस आ गया, अब ये एक्टिव एक्टिवेट करेगा सेंसरी नर्व इंपल्स को। जो सेंसरी ऑर्गन है इस मैसेज को लेके जाएगी सेंसरी इंपल्स के फॉर्म में स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू। और स्पाइनल कॉर्ड क्या काम करेगा, एक मॉड्यूलेशन का काम करेगा, मॉड्यूलेटर के काम करेगा। जो न्यूरॉन है आपके स्पाइनल कॉर्ड में वो ट्रांसमिट करेंगे सेंसरी नर्व इंपल्स को आपके मोटर न्यूरॉन पे। अब मोटर न्यूरॉन मोटर जो है वो कंडक्ट नहीं करता ये इंपल्स को इफेक्टर्स, जैसे लेग मसल्स है, जब रिस्पॉन्ड करता है जैसे आप आ, कोई हार्मफुल चीज होने वाली है तो वो पीछे खींच लेता है।
आपको कंपोनेंट बताने हैं रिफ्लेक्स आर्क करेक्ट सीक्वेंस में, आपको ब्रीफली रोल भी बताना है ब्रेन का रिफ्लेक्स एक्शन। तो जो रिफ्लेक्स एक्शन है या रिफ्लेक्स आर्क है वो इस फ्लो चार्ट में दिया हुआ है। रिफ्लेक्स आर आर्क है, इसमें कहीं भी दिमाग का काम नहीं होता, ध्यान रखिए, शरीर अपने आप करता है, शरीर अपने आप करता है। यानी कि अगर हर चीज ब्रेन में जाती रही ना तो, तो ब्रेन ओवरलोड हो जाएगा। कई चीजें शरीर खुद भी करती है बगैर दिमाग का इसमें इंटरवेंशन के। तो इसमें क्या क्या हो रहा है देखिए, जैसे मैंने कहा कि आपका कोई स्टिमुलस आया, जैसे आपको पेन हुआ, टच कोई प्रेशर हुआ, तो कैसे पता चलेगा आपका? मान लीजिए आपका एक रिस्पॉन्स कॉन्ट्रैक्शन, सिक्रीशन, रिलैक्सेशन कैसे होगा? एक इफेक्टर है, इफेक्टर न्यूट्रॉन है, इसका सीएनएस के साथ यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जिसे हम कहते हैं, वहां से एफरेंट न्यूट्रॉन वो सेंसरी रिसेप्टर को जाएगा, तब आपको जो पेन है, टच है, प्रेशर फील होगा। ये आपको पूरा रिफ्लेक्स आर्क है। एक यंग मतलब बिल्कुल जवान एक हरा प्लांट है, वो सनलाइट रिसीव करता है केवल एक ही डायरेक्शन में। इसके शूट्स का क्या होगा? शूट्स का क्या होगा, यानी कि इसकी जो ब्रांचेज है उसका क्या होगा, या फिर उसके स्टेम का क्या होगा? देखिए ये बेंड होगी किसके तरफ? लाइट की तरफ, और रूट्स कहाँ जाएंगी? वो लाइट से अलग अलग डायरेक्शन में, दूसरे डायरेक्शन में जाएंगी। आपको प्लांट हार्मोन बताने हैं जो हेल्प या प्रमोट करते हैं सेल डिवीजन को और ग्रोथ स्टेम और रूट का करते हैं। तो जो प्लांट हार्मोन है जो सेल डिवीजन को प्रमोट करते हैं वो साइटोकिनिन्स है, जो स्टेम की ग्रोथ करते हैं वो जिब्रेलिन्स है। What is the function of thyroxine? Thyroxine का हमारे बॉडी में क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है? थायरोक्सिन का मेन काम है कि जो मेटाबॉलिज्म हो रहा है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का, इसका रेगुलेशन कौन करता है? थायरोक्सिन करता है, ताकि आपका प्रॉपर बैलेंस ग्रोथ हो। दो टिश्यू बताने आपको जो आपको कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन देंगे मल्टी सेलुलर एनिमल्स में। तो दो टिश्यू जो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन देते हैं मल्टी सेलुलर एनिमल्स में, वो है नर्वस और muscular tissues. Which one of the following actions on touch is an example of chemical control? जैसे अगर आप कहीं टच हो रहा है या कोई ऐसी चीज टच हो रही है आपको, तो कौन सा इसमें जो है आपका, इन दोनों में कौन सा ऐसा है जो केमिकल कंट्रोल्ड है? तो जो आप मूवमेंट होता है टच सेंसिटिव प्लांट का, वो आपका टच सेंसिटिव, मतलब वो बेसिकली केमिकल कंट्रोल्ड है, movement on the touch sensitive plant. Nastic और कर्वेचर मूवमेंट क्या होते हैं, इसका एग्जांपल भी देना है। नेस्टिक मूवमेंट का मतलब ये होता है कि ये एक नॉन डायरेक्शन, किसी डायरेक्शन में नहीं होता है, मूवमेंट होता है, मतलब किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है, जो ना तो आपके स्टिमुलस की तरफ झुकेगा ना स्टिमुलस से दूर भागेगा। जैसे पत्ती गिर रही है, जब पत्ता गिर रहा है पेड़ से तो कहीं वो तो नीचे की तरफ जाएगा ग्रेविटी के थ्रू, वो ऐसा नहीं कि वो, आ, वो आपके स्टेम या फिर रूट की तरफ गिरेगा या उससे दूर गिरेगा, ऐसा नहीं होता। कर्वेचर मूवमेंट की बात करें तो यहाँ पर जो प्लांट के ऑर्गन्स हैं अलग अलग, वो किसी स्टिमुलस की तरफ मूव करते हैं। जैसे मान लीजिए लाइट का सोर्स है तो जो शूट है, प्लांट की जो शूट होती है वो उस तरफ बेंड करती है लाइट की तरफ। नाम और फंक्शन बताना है दो पार्ट जो ह्यूमन हिंड ब्रेन के हैं। तो जो दो पार्ट है ह्यूमन हिंड ब्रेन के, उनका फंक्शन मैं बता रहा हूं आपको। एक सेरेबेलम है आपका, मेडुला ओब्लांगाटा है। सेरेबेलम कंट्रोल करता है आपकी मूवमेंट और पोस्चर को, जैसे आप खड़े हैं, जब चल रहे हैं तो गिर नहीं रहे हैं, वो सेरेबेलम कर, सेरेबेलम करता है। और जो मेडुला ओब्लांगाटा है, जैसे आप कुछ खा रहे हैं, कफ कर रहे हैं, सीज कर, स्नीज कर रहे हैं, छींक रहे हैं, उल्टी कर रहे हैं, ये मेडुला ओब्लांगाटा इसको देखता है। प्लांट हार्मोन्स क्या है, दो इंपॉर्टेंट फंक्शन भी बताने हैं आपको ऑक्सिन के। तो प्लांट हार्मोन को हम इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, ये केमिकल सब्सटेंस जो नेचुरली प्लांट में आते हैं और इन, इनका काम ये होता है कि पूरे प्लांट में प्रॉपर चीजें चले, ट्रांसलोकेशन हो यहाँ से वहां से, यहाँ से वहां तक, वहां से यहाँ तक, रेगुलेट करें और भी जितने फिजियोलॉजिकल प्रोसेस हो रहे हैं और एक किसी एक जगह पे ज्यादा कंसंट्रेशन किसी चीज का ना हो जाए, वो इनका काम है। दो इंपॉर्टेंट फंक्शन जो ऑक्सिन के हैं वो है, एक तो सेल को एलोंगेट करता है, बड़ा करता है, रूट इससे बनती है और सेल का डिवीजन और भी है इसके काम। आपको दो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट बताने हैं सीएनएस जो ह्यूमन बींग्स में होता है। तो दो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के हैं वो आपका ब्रेन है और आपका स्पाइनल कॉर्ड है। What is the need for system of control and coordination in human? अब सवाल ये आता है, इस इस पूरे चैप्टर का मेन ध्येय ये है कि जो बॉडी में कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन हो रहा है उसकी जरूरत क्या है। देखिए, एक जो लिविंग बीइंग है, चाहे इंसान हो या कोई भी जानवर हो, वो आइसोलेशन में नहीं जीता है। इसका मतलब ये है कि वो उसके साथ एक एनवायरनमेंट भी है, वो अकेला नहीं है, एनवायरनमेंट भी है, और उस एनवायरनमेंट में रहने के लिए, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस आपने सुना होगा, उसमें रहने के लिए उसको हर चीज के प्रॉपरली सर्वाइवल करने के लिए रिस्पॉन्ड करना होगा। जैसे मान लीजिए एक भूखा शेर है, लायन है, वो एक डियर को देखता है। अब जो लायन है उसको फटाफट अपना मूव करना है ताकि वो अपना खाना खा सके, क्योंकि लायन तो डियर ही खाएगा, ये कार्निवोर है, वो घास वास नहीं खाते। जबकि जो डियर है वो उसको अपनी जान बचानी है, उसको अपनी जान के लिए भागना है। अब जो रिस्पॉन्सेज हैं जो किसी भी इस स्टिमुलाई से आ रहे हैं, वो उसको कंट्रोल करना, कोऑर्डिनेट करना बहुत जरूरी है, खासतौर पे हमारे जैसे हम जैसे कॉम्प्लेक्स एनिमल्स हैं उनके लिए। तो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी हो जाता है ताकि लाइफ की स्टेबिलिटी हो, स्टडी स्टेट हो, इंटरनल कंडीशन जो ऑर्गेनिज्म के है और जो बाहर के ऑर्गेन जो एनवायरनमेंट के जो अलग अलग फैक्टर्स हैं उनके बीच में एक बहुत अच्छी तरीके से एक कोऑर्डिनेशन हो सके, हम जी सके, दूसरे भी जी सके, सब एक दूसरे का मतलब एक रेगुलेशन हो या फिर एक तरीके से हार्मनी हो, जिसको जो खाना है फूड चेन में वो खाए, और अगर कोई ऐसी चीज आ रही है उसके सामने तो उससे बच सके। तो ये सवाल जवाब हुए आपके जो Board में आए थे इस चैप्टर के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।